हेलो फ्रेंड्स, मैं जागृति आप सभी का welcome करती हूँ और आज हम बनाने वाले हैं मैगी के पकौड़े। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। यहाँ पर एक भगोने में मैंने आधा ग्लास पानी लिया है और मैगी का एक पैकेट मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैगी डाल देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। हमें यहाँ मैगी को 80 परसेंट तक कुक करना है, पूरा नहीं पकाना। ये देखिए मैगी पक चुकी है 80 परसेंट तक और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इसे छान लेंगे ताकि इसका पानी अलग हो जाए और हल्का सा ठंडा होने देंगे इन्हें। अब यहाँ पर शिमला मिर्च ली है मैंने एक कटोरी कटी हुई और गाजर ली है और पत्ता गोभी ली है एक कटोरी बारीक कटी हुई। और सब्जियों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। और एक प्याज लिया है मैंने लंबे स्लाइस में कटा हुआ, एक छोटी कटोरी बेसन ऐड किया है मैंने इसमें, थोड़ा सा chilli powder, red chilli powder, भुना हुआ जीरा और आधा चम्मच धनिया। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस मिल सकें। और जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चम्मच और मैगी मसाला और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। और जो मैगी हमने पकाई थी वो इसमें ऐड कर देनी है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने इसमें पानी का यूज़ नहीं किया है। अगर आपको ऐसा लगे पानी की ज़रूरत है तो थोड़ा सा पानी ले सकते हैं, ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। या फिर आपको ऐसा लगे कि बैटर ज़्यादा गीला हो गया है तो थोड़ा सा बेसन का यूज़ कर सकते हैं। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है और कुकिंग ऑयल डाल दिया है, जो भी आप यूज़ करते हैं ले सकते हैं। और यहाँ पर हम पकौड़े बना लेंगे हाथ से। देखिए इस तरीके से टेस्ट में बहुत ही अच्छे बनते हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इनका टेस्ट कैसा लगा। आप इसे कभी भी बना सकते हैं, चाय के साथ खाने का मन है बना सकते हैं, छोटी मोटी पार्टी वगैरह में बना सकते हैं। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी? और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक और न्यू रेसिपी के साथ में।